नमस्कार, मैं विकास सिंह और आप देख रहे हैं ek news24। पावर स्टार पवन सिंह चुनाव लड़ने से इनकार करने के बाद पहली बार Akshra Singh मीडिया के सामने आती है और Akshra Singh सीधा आशीर्वाद लेने के लिए बागेश्वर धाम पहुंचती है। जी हां, बागेश्वर धाम पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री के पास पहुंचती है, जहां पर उनका आशीर्वाद लेती है और बड़ी जानकारी वहां से निकलकर सामने आ रही है कि जब वहां पर Akshra Singh पहुंचती है तो वहां पर मनोज तिवारी भी, जो bjp के सांसद है, वो भी पहुंचे हुए होते हैं। ऐसे में वहां पर एक कार्यक्रम चल रहा था, जिस कार्यक्रम में मनोज तिवारी और Akshra Singh शिरकत करती है। लेकिन जिस तरीके से पावर स्टार पवन सिंह को आसनसोल से टिकट दिया गया था, उसके 24 घंटे के बाद ही पवन सिंह वहां से चुनाव लड़ने से इनकार करते हैं और उसके बाद सूत्रों के हवाले से बड़ी जानकारी मिलती है कि bjp आसनसोल से Akshra Singh को मैदान में उतार सकती है। वैसे में Akshra Singh हाल में ही इस वक्त जनसुराज का दामन थामी थी और जनसुराज पार्टी का दामन थामने के बाद Akshra Singh bjp में शामिल हो सकती है। ये सूत्रों के हवाले से बड़ी जानकारी, बड़ी अपडेट मिल रही है। लेकिन जब Akshra Singh का वहां पर मीडिया से सामना होता है और मीडिया जब Akshra Singh से पूछती है कि क्या आप आसनसोल से चुनाव लड़ने जा रहे हैं, क्या bjp आपको टिकट दे रही है क्या, ये तमाम मुद्दों पर जब मीडिया Akshra Singh से सवाल जवाब करती है तो Akshra Singh मीडिया के सवालों का जवाब नहीं देते हैं। मीडिया के कैमरे के सामने हाथ जोड़ लेते हैं और उसके बाद वो गाड़ी में जाकर बैठ जाते हैं। लेकिन इस वक्त लोकसभा 2024 का चुनाव नजदीक है। वैसे में अगर हम भोजपुरी कलाकारों की बात करें तो इनकी चांदी लगी हुई है, इनकी लॉटरी लग गई है। एक तरफ पावर स्टार पवन सिंह को टिकट दिया गया तो वहीं पर Akshra Singh को भी अब चुनावी मैदान में bjp उतारने के लिए तैयार हो गई है। लेकिन अभी तक Akshra Singh और Akshra Singh के जो पिताजी हैं वो दोनों इस पर चुप्पी नहीं तोड़े हुए हैं। क्या निकलकर सामने आएगा ये क्लियर नहीं कर रहे हैं। लेकिन सूत्रों के हवाले से बड़ी जानकारी, बड़ा अपडेट मिल रहा है कि आसनसोल से चुनावी मैदान में Akshra Singh उतरेगी। वैसे में जब Akshra Singh बागेश्वर धाम के दरबार पहुंचती है, पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री का निजी कार्यक्रम होता है, उस कार्यक्रम में पहुंचती है और उस कार्यक्रम में वहां पर मनोज तिवारी भी पहले से पहुंचे हुए थे। हम आपको बता दें कि इस वक्त छतरपुर में पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री का बड़ा कार्यक्रम चल रहा है। उस कार्यक्रम में कई भोजपुरी कलाकार पहुंचे हुए हैं। कल वहां पर निरहुआ पहुंचे हुए थे, उसके बाद में खेसारी लाल यादव पहुंचे हुए थे। तो आज रात को वहां पर Akshra Singh और मनोज तिवारी पहुंचे हुए थे, जहां पर दोनों के बीच में कई मुद्दे पर बात भी हुआ है। सूत्र जो है वो जानकारी दे रहे हैं कि कई मुद्दों पर वहां पर बात हो चुका है। हालांकि Akshra Singh जो है वो मीडिया से बचती हुई नजर आई।
चुप्पी साध रखी है कि bjp से आसनसोल के टिकट से वो चुनाव लड़ेंगे कि नहीं लड़ेंगे, लेकिन सूत्र जो है ये बता रहे हैं कि एक से दो दिन में सब कुछ साफ हो जाएगा कि आसनसोल से चुनाव कौन लड़ेगा। Akshra Singh का नाम सबसे ऊपर निकलकर सामने आ रहा है। पवन सिंह यानी कि पावर स्टार पवन सिंह, जब उन्हें टिकट दिया गया bjp से आसनसोल का तो वो धन्यवाद कहते हैं bjp को, लेकिन 24 घंटे के बाद ही वो निजी कारणों से वहां से चुनाव नहीं लड़ सकता हूं, इस बात की जानकारी देते हैं। जेपी नड्डा से उनका कल मुलाकात हुआ था, वो कहते हैं कि धैर्य बनाकर रखिए, जो भी होगा अच्छा होगा। लेकिन इसी बीच में Akshra Singh का नाम आना, आसनसोल से नाम आना और पवन सिंह कहां से चुनाव लड़ने वाले हैं ये अब तक साफ नहीं हो पाया है। लेकिन भोजपुरी के दो कलाकार यानी कि एक पावर स्टार पवन सिंह तो बिहार की बेटी यानी कि शेरनी माने जाने वाली Akshra Singh चुनावी मैदान में आपको नजर आ सकते हैं। ऐसे तमाम खबरों के लिए आप बने रहिएगा ek news24 के साथ। दीजिएगा इजाजत, धन्यवाद।